तो भाईयों जैसे कि मैंने यहाँ पर Liamsre कोreso ओपन किया, आपन करने के बाद simply यहाँ पर मैं नीचे की तरफ स्क्रोल करता हूँ, तो यहाँ पर हमने एक option देखने को मिलता है refresh, मैंने इस पर click कर दिया, तो जैसी मैंने यहाँ पर refresh के option पर click किया, तो जैसे कि मैंने इस पर क्लिक किया मैं नीचे की तरफ स्क्राल करता हूं मतलब कि मैं यहां पर कुछ रील तो देख सकता हूं दो तीन रीले यहां पर देख सकता हूं लेकिन जब मैं और नीचे की तरफ स्क्राल करता हूं तो यहां पर फिर से नीचे की तरफ स्क्राल करता ह और ना ही मैं कोई story देख पा रहा हूँ ना ही किसी का message read कर पा रहा हूँ मतलब कि इस तरीके से याँ पर मुझे बहुत सी problem देखने को मिल रही है तो भाईयों आज की इस video को देखने के बाद आपकी ए problem 100% solve होने वाली है तो भाईयों आपको अभी भरोसा नहीं हो रहा है तो आप इस video के नीचे जितने भी comment आएंगे आप उनको read करके देख लेना सभी आपको अच्छे ही comment मिलने वाले है क्योंकि जो लोग इस video को इन तक देख लेंगे उनकी problem 100% solve हो जाएगी और ओ सभी अच्छा comment करके जाएंगे तो यदि आपकी भी problem solve होती है तो आप एक प्यारा सा comment कर देना end भाईयों यदि आपकी problem solve हो जाती है तो आप इस channel को subscribe करना वरना subscribe भी मत करना तो चलिए video करते हैं start और आपको बताते हैं मैं आपको दो तरीके बताऊंगा ये दोनों तरीके work करते हैं आप चाहो तो पहला तरीका यूज़ कर लेना या फिर आप दूसरा तरीका यूज़ कर लेना आपकी मर्जी आप आपने हिसाब से जो भी तरीका आपको अच्छा लगे उसको आप यूज कर लेना तो भाईयों सबसे पहले बात करते हैं कि आखिरकार यहाँ पर यह नो इंटरनेट कनेक्शन वाली प्राब्लम आपको क्यों देखने को मिलती है तो उसके लिए यहाँ पर मैं यहाँ पर play store open कर लेता हूँ तो जैसे कि मैंने यहाँ पर play store open किया यहाँ पर सर्च बार में टाइप करता हूँ instagram तो भाईयों यहाँ पर मतलब कि instagram में अभी एक latest version में update आया हुआ था जबसे लोगों ने उस update को किया है मतलब कि instagram को latest version में update किया है तब ही से problem देखने को मिल रही है तो भाईयों इसका क्या solution है तो इसके लिए आप instagram का world version डाउनलोड कर सकते हो या जो तरीका मैं आपको बताता हूँ ओ तरीका आप यूज करके भी इस problem को solve कर सकते हो और मैं एक चीज पहले ही clear कर देता हूँ कि instagram पर कोई ऐसी secret setting या फिर कोई ऐसा option नहीं है जिसका यूज करके आप इस problem को solve कर इसski sol पर मैंने इस पर लांग प्रिस किया और यहा प vacun पर क्लिक कर दिया इस इस पहले ही क्लियर कर दोगे के तो आइसमिंटर चीज कर देता हूँ और पर आइडा पासवर्ड बता है तो आप इस्टर को विस्टर करना तो फिर पिर से एडा पासवर्ड डाल लॉग अट ल के बाद यहाँ पर आपको सर्च बार में टाइप करना इंस्टाग्राम लाइट तो यहाँ पर आपको इसको इंस्टाग्राम लाइट को इंस्टाल कर लेना है तो जैसे कि मैंने यहाँ पर इंस्टाग्राम लाइट को इंस्टाल कर लिया तो यहाँ पर आपको नीचे एक option देखने को मिलेगा already have an account आपको यहाँ पर login के option पर click कर देना है जैसे ही आप इस पर click करोगे तो हो सकता है यहाँ पर आपको black screen दिखाई दे रही हो क्योंकि यहाँ पर आपको करना क्या है instagram का id and नीचे password डाल कर login के option पर click कर लेना है तो मैं यहाँ पर instagram का id and password डाल देता हूं तो भाईयों जैसे कि मैंने यहाँ पर instagram का id and password डाल दिया हुआ है simply मैं यहाँ पर इस login के option पर click कर लेता हूं तो जैसे ही मैंने login के option पर click किया simply हमारे सामने कुछ ऐसा interface आया मैं यहाँ पर not कोई भी could not refresh feed की problem देखने को नहीं मिल रही है and भाईयो मैं यहाँ पर इस real वाले option पर भी click करके आपको दिखा देता हूँ तो यहाँ पर मैं जितनी आँ उतनी real देख सकता हूँ लेकिन मुझे यहाँ पर no internet connection की कोई भी problem देखने को नहीं मिलने वाली है मैं यहाँ पर आपको नीचे करके दिखा देता हूँ यहाँ पर आप देख सकते हो मैं नीचे की तरफ कर रहा हूँ लेकिन यहाँ पर कोई भी मुझे problem देखने को नहीं मिल रही है लेकिन भाईयो यहाँ पर आपको एक problem देखने को मिल सकती है और प्राब्लम क्या है कि साइद आप इंस्टाग्राम लाइट से रील नहीं बना सकते हो simply मैं यहाँ पर इस कैमरे वाले option पर क्लिक कर देता हूँ तो यहाँ पर मुझे कि और दो option देखने को मिलते हैं post and story यहाँ से आप रील नहीं upload कर सकते हो तो ओ मैंने आपको पहले ही बता दिया तो भाईयों यहाँ आप इंस्टाग्राम पर रील और नहीं upload करते हो तो आप इंस्टाग्राम light का use कर सकते हो आप यहाँ पर कोई भी problem देखने को नहीं मिलेगी यहाँ आप इंस्टाग्राम पर रील भी बनाते हो और आपको यह problem देखने को मिल रही है तो इसके लिए आप इस दूसरे तरीके का use करना तरीके से भी आपकी यह problem solve हो जाएगी तो भाईयों अब उसके लिए आपको करना क्या है तो भाईयों उसके लिए भी आपको अब यहाँ पर आपने अबर पर आपके सामने एक website आएगी इस पर लिखा हुआ instagram.ian.up2down.com और नीचे लिखा हुआ है older version of instagram आपको इस पर क्लिक कर देना है जैसे ही आप इस पर क्लिक करोगे आप यहाँ पर नीचे की तरफ scroll करोगे तो यहाँ पर आप देखोगे कि आपको instagram के बहुत से वर्जन देखने को मिल जाएंगे जो की old है and यहाँ पर आपको एक दो latest भी मिल जाएंगे तो यहाँ पर October में जितने भी अपडेट आएंगे उनमें से आप किसी एक को download कर लेना जैसे कि यहाँ पर लिखा हुआ है October 26 सन 2022 developer 22 तो आपको इसी को download कलनें फारकल किया Is पर कऺिस्तिक करने के बाद वार手श एछ यहाँ पर यहाँ पर एक option देखने को मिलता है download मैंने इसपर click कर दिया तो जैसे ही मैंने इसपर click किया तो यहाँ पर यह थोड़ी दें load link लेगा उसके बाद एक option आएगा download आपको इस three dot के option पर click करना है एंड यहाँ पर आपको इस डाउनलोड के option पर click कर लेना है तो जैसे ही आप इस पर click करोगे यहाँ पर downloading start हो जाएगी तो मैंने इस जो पहले से डाउनलोड करके रखा हुआ है तो simply मैं इसी को install कर लेता हूँ तो जैसे कि मैंने इस पर click करने के बाद एक option आ रहा install मैंने इस पर click कर दिया तो भाईयों जैसे ही मैंने इस पर click किया हमारे सामने installing start हो गई है थोड़ी देर installing होगा उसके बाद हमारे सामने एक option बाद 100% solve हो जाएगी मैं पके दावे से कह सकता हूँ तो आप चाहो तो चैनल को subscribe कर लेना वरना भाई कोई बात नहीं तो simply यहाँ पर आपको एक नीचे option देखने को मिलेगा open आपको इस पर click करना है इस पर click करने के बाद अब यहाँ पर भी आपको अपना Instagram ID and password डाल देना है मैं आपको बिल्कुल अभी लाइप प्रूफ के साथ दिखाने वाला हूँ simply यहाँ पर नीचे आपको एक option देखने को मिलेगा login to another account आपको इस पर click करना है and भाईयों यहाँ पर आपको सर्च मतलब की अपना Instagram का username and password डाल देना है तो भाईयों जैसे कि मैंने यहाँ पर Instagram का username and password डाल दिया हुआ simply यहाँ पर login के option पर click कर लेता हूँ तो जैसे ही मैंने इस पर click किया मेरे सामने कुछ ऐसा interface आया simply मैं यहाँ पर not now के option पर click कर देता हूँ जैसे ही मैंने इस पर click किया तो यहाँ पर हमारे सामने Instagram मतलब की आ चुका है हम मैं नीचे की तरफ scroll करके भी आपको दिखाता हूँ कि हाँ problem solve हुई या फिर नहीं की तो भाइयों यहाँ पर मैं नीचे की तरफ scroll करते जा रहा हूँ यहाँ पर आपको देखने को मिलड़ा होगा मैं जितना जाओ तरह नीचे की तरफ scroll कर रहा हूं लेकिन यहाँ यहाँ पर मुझे कोई भी मतलब की could not refresh feed या फिर मतलब कि मैं यहाँ पर रील के option पर क्लिक करके आपको दिखा देता हूं नीचे की तरफ स्क्रॉल करके तो भाईयों यहाँ पर भी मुझे कोई भी problem देखने को नहीं मिल रही है नो इंटरनेट कनेक्शन वाली जैसे कि यहाँ पर मैं नीचे की तरफ स्क्रॉल कर रहा हूं तो भाईयों अब मैं यहाँ पर थोड़ा बैक कर लेता हूं यहाँ पर आपको देखने को मिल रहा होगा यहाँ पर इस तरीके का यहाँ पर यह option देखने को मिल रहा है मैं यहाँ थोड़ा नीचे मतलब बैक करके बिल्कुल आ जाता हूँ यहाँ पर बैक अब मैं फिर से यहाँ पर इंस्टाग्राम को ओपन कर लेता हूँ तो भाईयों जैसे कि मैंने यहाँ पर जब दोबारा ओपन किया इंस्टाग्राम को तब भी मुझे यहाँ पर मतलब की option देखने क को मिल जाएगा तो भाईयों इस तरीके से आप भी इस problem को solve कर सकते हो मैंने आपको दो तरीके बताए आप दोनों तरीकों में से किसी एक का यूज कर लेना तो भाईयों यहाँ पर इस वाले इंस्टाग्राम को डाउनलोड नहीं करना चाहते हो तो यार आप इंस्टाग्र यहाँ पर फिर से मतलब कि उसको delete कर देना and play store पर जाकर जो इंस्टाग्राम है उसको download कर लेना आपकी यह problem solve हो जाएगी लेकिन भाईयों जब तक यह problem आ रही है तब तक यह आप इंस्टाग्राम का use करना चाहते हो तो बस यह दो ही तरीके हैं जिनका use करके आप इस problem को solve क कर सकते हो और इंस्टाग्राम को use कर पाओगे और कोई तरीका नहीं है तो भाईयों आपको यह वीडियो पसंद आई हो तो यह प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करना इस वीडियो को like करना तो यह तब तक के लिए बाई और चाहो भाईयो तो आप मुझे इंस्टाग्राम आप भी फॉलो कर सकते हो मेरा यूजर नेम है राहुल टेक्टिप्स 01 आपको स्क्रीन पर भी देखने को मिल रहा होगा और यह आप लिंक डिस्क्रिप्शन में आप जाओ तो फॉलो कर लेना तो यह तब तक के लिए बाई